आपको सीधा लिए चलते हैं जहाँ भारतीय जनता पार्टी की तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस की जा रही है।
बने थे। अप्रैल 1946 में कांग्रेस कार्य समिति की बैठक में 16 कांग्रेस कमेटियों में से एक ने पट्टाभी सीतारमैया को और एक ने कृपलानी जी को वोट दिया था और बाकी सारे के सारे वोट सरदार पटेल को मिले थे और जीरो वोट जवाहरलाल नेहरू को मिले थे। और इस बात की उस घटना के अंदर का point by point, minute by minute reference Kripalani की किताब माई डेज विद गांधी में है, मौलाना आजाद की किताब india विंस फ्रीडम में है, दुर्गा दत्त की किताब India from Curzon to Nehru and thereafter में है। और जो अंतिम प्रधानमंत्री हुए, हो सकता है कि वो व्यवहारिक दृष्टि से कांग्रेस पार्टी के अंतिम ही प्रधानमंत्री भविष्य के लिए सिद्ध हों, doctor Manmohan Singh, the accidental prime minister, उनको कोट कर रहा हूं। प्रणब मुखर्जी जी की पुस्तक का विमोचन करते समय सोनिया गांधी जी की उपस्थिति में स्वयं डॉक्टर मनमोहन सिंह जी ने कहा कि जब मुझे प्रधानमंत्री बनने के लिए कहा गया तो मैं प्रणब दा के पास गया, मैंने कहा प्रणब दा आप मुझसे अधिक योग्य हैं। डॉक्टर मनमोहन सिंह कहते प्रणब दा आप सबसे अधिक योग्य हैं, मगर मैडम ने मुझे कहा है। लोकतंत्र का अद्भुत स्वरूप है। पहले प्रधानमंत्री से लेके अंतिम प्रधानमंत्री तक, जीरो वोट से लेके जीरो वोट तक प्रधानमंत्री बनाने वाले लोग आज कहते हैं कि लोकतंत्र हमें समझ में नहीं आता है और लोकतंत्र के वास्तविक रक्षक वो हैं। फिर मैं कह रहा हूं, भारत के इतिहास में इनके जितने प्रधानमंत्री बने, इंदिरा गांधी जी क्या चुन के आई पहली बार? नहीं, कांग्रेस के अंदरूनी लड़ाई, इंडिकेट सिंडिकेट की लड़ाई में गूंगी गुड़िया के रूप में आई। स्वर्गीय राजीव गांधी जी का चुन के आए? नहीं, इंदिरा जी की दुखद हत्या से उपजी परिस्थितियों के कारण बनाए गए। श्री पीवी नरसिम्हा राव कैसे बने सबको पता है और डॉक्टर मनमोहन सिंह सबको पता है। तो भारत के राजनीतिक इतिहास में लोकतांत्रिक ढंग से अगर किसी पार्टी के दो ही प्रधानमंत्री चुन के आए, जो जनता के सामने हमने रखा यह प्रधानमंत्री होना चाहिए, और जनता ने चुन के कहा यही प्रधानमंत्री होना चाहिए, एक श्री अटल बिहारी वाजपेयी और एक श्री नरेंद्र मोदी। क्या बात करते हैं। और जहां तक लोकतंत्र की रक्षा की बात है तो जवाहरलाल नेहरू जी ने मजरूह सुल्तानपुरी को दो साल इसलिए जेल में रखा था कि उन्होंने आर्टिकल लिख दिया था कि नेहरू जी की स्टाइल ऑफ फंक्शनिंग में हिटलर की झलक नजर आती है। और आज हिटलर की मौत कितने घट, क्या क्या बोला जाए, कबर खुदेगी, कुत्ते की मौत जैसे शब्द बोलकर जलवाए जलाल से जलवा अफरोज हो रहे हैं और कह रहे हैं लोकतंत्र नहीं है। फिर आप देखिए, और इतना ही नहीं, मौलाना आजाद ने अपनी किताब india विंस फ्रीडम में लिखा है कि नेहरू जी को किसी दूसरे की तारीफ बर्दाश्त नहीं थी अपने सामने। ये वो 40 पेज हैं जो उन्होंने कहा था कि उनकी मृत्यु के 30 साल बाद प्रकाशित किए जाएं, जो 1988 में प्रकाशित हुए थे। आइए साहब, राजीव गांधी जी के जमाने में एक अखबार उनके खिलाफ लिख रहा था तो उसके ऊपर इनकम टैक्स का छापा और बिजली काट दी गई थी। और आज की युवा पीढ़ी को याद रखना चाहिए, राजीव गांधी जी के जमाने में एक पोस्ट एंड टेलीग्राफ एक्ट आया था।
जिसमें सरकार को यह अधिकार दे दिया दिया गया था कि वो जिसकी चाहे चिट्ठी खोलकर पढ़ सकती है और आपत्तिजनक बात लगे तो कार्रवाई भी हो सकती है। जैसे आप कल्पना करिए कि सरकार आज आपके सारे कम्युनिकेशन पढ़े और पढ़कर केवल उसी के आधार पर कार्रवाई कर सके, वो तो ज्ञानी जैल सिंह जी ने उसे पास नहीं होने दिया था। पीवी नरसिम्हा राव, अभी मैं इंदिरा जी की बात नहीं कर रहा हूं, पीवी नरसिम्हा राव भारत की एकमात्र सरकार जो पैसा लेकर अपने को विश्वास मत प्राप्त किया, यह कोर्ट में साबित हुआ। उन्नीस सौ चौरानबे झारखंड मुक्ति मोर्चा रिश्वत कांड, झारखंड मुक्ति मोर्चा के तीन सांसदों ने पैसे लिए एक एक करोड़ और बैंक अकाउंट्स में बरामद हो गए वो पैसे। वैसे आज भी बरामद हो रहे हैं, बहुत थोड़े से बरामद हुए हैं, अभी तो छत्तीस ही लाख बरामद हुए हैं, दो ठो बीएमडब्ल्यू बरामद हुई हैं। पर सोचिए कि ये इनकी फितरत तो कितनी पुरानी है congress साथ गठबंधन। एकमात्र प्रधानमंत्री जो उसके बाद भ्रष्टाचार के आरोपों में अदालत की चौखट पे खड़े हुए और उसके बाद जब सोनिया गांधी जी की छत्र छाया में मनमोहन सिंह जी की सरकार चली, तब तो हिंदू आतंकवाद जैसे शब्दों का प्रयोग करके बगैर चार्जशीट फ्रेम किए हुए लोगों को बरसों बरस जेल में रखा गया, उनके साथ अमानवीय व्यवहार किया गया, महिला कैदियों के साथ किस किस प्रकार की घटनाएं की गई वो सबको पता है। और इसके उपरांत जो लोकतंत्र की बात करते हैं, अब अगर इंदिरा जी की बात की जाए, जिस समय लोकतंत्र वास्तविकता में खत्म हुआ था, आज की ये पीढ़ी जो हमारी जनरेशन के भी लोग हैं उनको भी नहीं मेमोरी है, इसलिए भारत की तीन चौथाई जनसंख्या को नहीं पता है। क्या आपको पता है कि एक बार लोकसभा का कार्यकाल बढ़ा दिया गया था, ये पांच साल से बढ़कर छह साल? यस, इंदिरा गांधी जी के समय में इमरजेंसी में। आपको पता है कि मूल अधिकार समाप्त कर दिए गए थे। और मैं याद दिलाना चाहता हूं कि लालू प्रसाद यादव जी की बेटी का नाम मीसा है, वो क्यों है? एमआईएसए एक एक्ट था, maintenance of internal security act during emergency, जिसमें अगर किसी को जेल में डाल दिया जाए तो वो जमानत के लिए अर्जी नहीं दे सकता था, वो कोर्ट नहीं जा सकता था। एक बार जेल में गए तो अंदर न वकील न अपील न दलील, अंदर। और उन्होंने उस समय संकल्प लिया था कि congress को मैं उखाड़ फेंकूंगा, इसलिए अपनी पुत्री का नाम मीसा रख रहा हूं ताकि जब भी पुत्री का नाम पुकारूंगा तो याद आएगा। और आज कहां से कहां पहुंच गए वो सबको दिखाई पड़ रहा है। अब मैं याद दिलाना चाहता हूं, ये जिस प्रकार की चीजें थी, आज बात करना मैं याद दिलाना चाहता हूं congress पार्टी को, क्या कोई ऐसा भी व्यक्ति है जो congress पार्टी का सांसद रहने के बाद एक साल के गैप के बाद सुप्रीम कोर्ट का जज बन जाए? जस्टिस बहरुल इस्लाम, असम हाई कोर्ट के जज, पहले जज रहे, फिर congress के टिकट पर लोकसभा का चुनाव, फिर चुनाव नहीं हुआ तो राज्यसभा में आए, फिर राज्यसभा से हटने के बाद एक साल के गैप के बाद सुप्रीम कोर्ट के जज बन गए।
तीन जजेस को सुपरसीड किया गया, वो तो एक अलग बात है, मगर मैं यह भी बताना चाहता हूं कि उन्होंने अपने समय में क्या कहा था, ये क्या विचार था, ये केवल 10 सेकंड की क्लिप अगर आप सुने।
How does Mr. Shah know what is happening in the political world? What are the forces at work which dest- want to destroy a developing economy? Is a, is a judge competent to decide that? Then why have democracy? Why have elections? Why have political people in power?
ये किसकी आवाज है? श्रीमती इंदिरा गांधी जी की। और ये किस विचार से प्रेरित है, ये भी मैं बताना चाहता हूं। जिसको आप डेमोक्रेसी कहते हैं, मैं बताना चाहता हूं, Hitler addressed Reichstag on 26th of April 1942 and Hitler said, I expect the German legal profession to understand that the nation is not there for them, but they are here for the nation. From now onwards, I shall intervene and will remove from the office those judges who evidently do not understand the demand of the hour. और इंदिरा गांधी जी ने क्या कहा था? पार्लियामेंट के फ्लोर पे कहा गया था कमिटेड जुडिशरी की बात, और यह कहा गया था कि जजेस को हमारी विचारधारा के अनुरूप चलना होगा। आज वो लोग कहते हैं डेमोक्रेसी। आपको पता है, नाजियों की एक बड़ी फेमस फिल्म थी ट्रायम्फ ऑफ द विल, 1934 में उसका मंचन हुआ नाजी पार्टी के कन्वेंशन में। उस मंचन के समाप्त होने के बाद हिटलर के राइट हैंड व्यक्ति रुडोल्फ हेस, जो बाद में अरेस्ट हो गया था और 92 में शायद उसकी डेथ हुई, उसने नारा लगवाया था, Hitler is Germany and Germany is Hitler. ठीक यही नारा छोटे मोटे नेता ने नहीं, कांग्रेस के तत्कालीन राष्ट्रीय अध्यक्ष देवकांत बरुआ ने लगाया, India is Indira and Indira is India. और आज तक कांग्रेस के किसी राष्ट्रीय अध्यक्ष ने उसके लिए माफी नहीं मांगी है, तो वो कांग्रेस का आज तक आधिकारिक बयान है। इसलिए जो लोग राजनीति में इस प्रकार की बात कहते हैं कि किस कौन डेमोक्रेसी की बात कर रहा है, तो मैं एक और चीज कोट करना चाहता हूं। मार्गरेट अल्वा जी कांग्रेस की सीनियर लीडर रही हैं। उन्होंने किताब लिखी है courage and commitment and autobiography, जिसमें उन्होंने कांग्रेस की शीर्ष नेतृत्व लीडरशिप का नाम लेते हुए कहा है कि द टॉप लीडरशिप के लिए they functions in an absolutely arbitrary manner and supports corrupt anti national activities and the nexus. तो आपके नेता के बारे में कह रहे हैं। और नटवर सिंह ने क्या लिखा है? One life is not enough. PV Narasimha Rao की किताब द इनसाइडर। अरे क्या क्या सुनेंगे भाई। तो मैं साफ बात कहना चाहता हूं, यह सच है, जो आर्बिट्रेरी अधिनायकवादी शक्तियां थीं उनके हाथ से अब सत्ता को निर्णायक रूप से जाने का समय आ गया है।
और यह साफ दिख रहा है, वहीं श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में भारत एक नए स्वरूप की तरफ आगे बढ़ रहा है, जहां पर कि 44 करोड़ लोगों को मुद्रा योजना के तहत लाभ मिला है, जनधन योजना के 50 करोड़ अकाउंट बने हैं, 4 करोड़ गरीब लोगों को आवास मिला है, सत्ता में सबको सम्मान, सबको स्थान मिला है। वैसे एक और बात बता दूं, भारत के इतिहास में एक ही प्रधानमंत्री हैं, श्रीमती इंदिरा गांधी जी। कोर्ट ने जिनको करप्ट प्रैक्टिसेस और माल प्रैक्टिसेस के लिए दोषी साबित कर दिया, उसके बाद उन्होंने कोर्ट के निर्णय को रौंद दिया। और एक ही बार नहीं रौंदा गया, दो बार रौंदा गया। 1985 शाहबानो केस, कि जब लगा सुप्रीम कोर्ट शरिया के खिलाफ जा रहा है तो Supreme Court has been trounced by the brutal majority in the parliament in favour of Sharia and this was a secular state. वरना दुनिया में कोई एक सेकुलर स्टेट का उदाहरण बताएं जहां शरिया सर्वोच्च न्यायालय से ऊपर हो। इसलिए मैं बताना चाहता हूं, और एक और बात बता दूं, इंदिरा जी के खिलाफ जो चुनाव लड़े थे राजनारायण जी, वो संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी के थे, संसोपा जिसको कहते थे, वही तो पिछड़े वर्ग के आरक्षण की बात कहती थी, उसके तो खिलाफ खड़े थे। अब आज आप कहते हैं गणना करवाएंगे, जब हाथ में सारी सत्ता थी तब तो कुछ किए नहीं, तब तो सदैव विरोध में रहे, और आज आके कहते गणना करवाएंगे। इसलिए मैं अंत में कहना चाहूंगा कि खड़गे जी ने एक और जो गंभीर बात बोली है, वो मैं सारे करोड़ों देशवासियों से कहूंगा, इसको गंभीरता सोचिए। उन्होंने कहा कि हम गुलाम थे और कहते हैं कि तुम लोग गुलाम के भी गुलाम थे। यह गुलामी की मानसिकता है। आप कह रहे हैं कि हम दुनिया के एक विचित्र देश बताए जाते हैं कि जो एक हजार साल तक गुलाम रहा, फिर भी जो समाज में विकृतियां आई, समस्याएं आई, उसके उसके उसका कारण शासक वर्ग नहीं था, हम थे। यह कौन सी गुलामी की मानसिकता है भाई? आप खुद सोचिए ना, मतलब हम खुद मुख्तार गुलाम थे, मतलब गुलाम भी थे और डिसाइड हम कर रहे थे। जो हमें काट रहे थे, जो हजारों की खोपड़ियों का ढेर बना रहे थे, जो बंगाल फेमाइन में हमको मार रहे थे, वो जिम्मेदार नहीं थे। जो कट रहे थे, मर रहे थे, भूखों मर रहे थे, वो जिम्मेदार थे। एक हजार साल में समाज में जो आया, congress इस गुलामी की मानसिकता का प्रतिनिधित्व करती है। इसीलिए मैं कहना चाहूंगा कि अब वस्तुस्थिति यह है कि जो हम किसी जमाने में कहते थे ना, उगा सूर्य कैसा कहो मुक्ति का ये उजाला करोड़ों घरों तक न पहुंचा, मोदी जी के आने के बाद उस करोड़ों घरों तक पहुंचा है। अब congress की इस गुलामी की मानसिकता के लिए जो अंग्रेजों ने दी थी वो आज तक उनके दिमाग में है। तो कहना चाहता हूं ना, संयम व्यवस्था ना एकात्मता है, भरी है अभी तक मनों में गुलामी, वही राग अंग्रेजियत का पुराना सुनाते बड़े लोग नामी गिरामी।
बहकती मदिर जिंदगी की लयों में अभी मुक्ति गायन स्वरों तक न पहुंचा, उगा सूर्य कैसा कहो मुक्ति का ये उजाला करोड़ों घरों तक न पहुंचा। मतलब अभी भी बहकते कदम हैं, स्वतंत्रता का मुक्ति का वास्तविक गायन उनके कान में नहीं पहुंच पाया है। इसलिए यह सच है कि गुलामी की मानसिकता से इस देश को मुक्त करने का निर्णय जो देश की जनता ने लिया था, I am quoting again on eighteenth of May 2014, the Sunday Guardian of London, जिन्होंने हमें गुलाम बनाया, उनके अखबार को कोट कर रहा हूं। उन्होंने लिखा था कि सिक्सटीन्थ ऑफ मे 2014, जिस दिन मोदी जी के नेतृत्व में हमें स्पष्ट बहुमत की सरकार मिली, should be known as a day of second independence in India. And the शीर्षक था it was second tryst with India's destiny, क्योंकि उन्होंने कहा कि लंबे समय तक स्वतंत्रता के बाद उस विचार का शासन रहा जो ब्रिटिश कॉलोनियल लीगेसी को रिप्रेजेंट करता था। पहली बार एक ऐसे हाथ में एब्सोल्यूट पावर आई है। अटल जी के समय में एब्सोल्यूट पावर नहीं थी, एब्सोल्यूट पावर आई है जिसका इंसेप्शन एंड इंस्पिरेशन यानी उत्पत्ति और प्रेरणा में ब्रिटिश कॉलोनियल लीगेसी से कोई लेना देना नहीं है, जो पूर्णता भारतीय है। इसलिए ये congress और congress गोत्र के जितने दल हैं उन सब के लिए भविष्य निश्चित रूप से निर्णायक अवसान की तरफ बढ़ रहा है और उसी कारण वो भयाक्रांत होकर इस प्रकार की अनर्गल बातें कर रहे हैं। और एक बात और कहना चाहूंगा कि अभी जो कुछ झारखंड में चल रहा है, आपने देखा कि थोड़ी मात्रा में धन प्राप्त हुआ है, क्योंकि उनके लिए तो 36 लाख बहुत थोड़ा सा है। अज्ञात स्थान से लोकतंत्र का संचालन हो रहा है। मतलब आप सोचिए कि नॉन ट्रेसेबल चीफ मिनिस्टर, कैसी डेमोक्रेसी की रक्षा हो रही है, और वो कह रहे हैं हम डेमोक्रेसी की रक्षा करेंगे। और ये वही है जो उन्नीस सौ चौरानवे में congress का साथ दिए थे, झारखंड मुक्ति मोर्चा रिश्वत कांड, साढ़े तीन सौ करोड़ congress के सांसद के यहां से बरामद हो चुका है। भाई इतनी हकीकत सामने आने के बाद फिर यदि आप कहते हैं कि आप लोकतंत्र की रक्षा करने की बात कर रहे हैं तो देश की प्रबुद्ध जनता समझती है। मगर इस तथाकथित इंडी गठबंधन की हालत देखिए। पहले uttarpradesh में मायावती जी ने कह दिया हम नहीं रहेंगे, पंजाब में केजरीवाल जी ने कहा हम नहीं रहेंगे, राहुल गांधी बंगाल के दरवाजे पहुंचे तो ममता जी ने कहा हम भी नहीं रहेंगे, वो बिहार के दरवाजे पहुंचे तो पता चला गठबंधन ही टूट गया और नीतीश जी एनडीए में आ गए। तो मैं on the lighter note Congress के लोगों से कहना चाहूंगा कि श्री राम जन्मभूमि की प्राण प्रतिष्ठा के मुहूर्त पर वो लोग बहुत सवाल उठाते थे, तो मैं उनसे कहूंगा जरा राहुल गांधी की यात्रा किस मुहूर्त में शुरू की थी, जरा किसी योग्य ज्योतिषाचार्य से इस बात में विचार कर लें, क्योंकि जहां जहां चरण पड़े राहुल के तहां तहां बंटाधार होता चला जा रहा है। तो मैं अंत में इस इंडी गठबंधन के लिए कहना चाहूंगा कि भाई अब जितने भी चेहरे लगा लो, ये भ्रष्टाचार तुष्टीकरण छुपने वाला नहीं है। तुम चाहे जात बिरादरी की बात कर लो या लोकतंत्र खत्म होने का झूठा प्रपंच कर लो, तुम्हारे घर की हकीकत नहीं छुप सकती, क्योंकि अब जनता आपके चेहरे को देख रही है। तो ये पंक्ति के साथ समाप्त करता हूं जो इंडी गठबंधन पर लागू होती है कि अब जो चेहरे से ही जाहिर है छुपाएं कैसे, अब जो चेहरे से ही जाहिर है छुपाएं कैसे, तेरी मर्जी के मुताबिक नजर आए कैसे, घर सजाने का तसव्वुर हुआ बात की बात, मतलब चेयरमैन और कोऑर्डिनेटर छोड़ो, घर सजाने का तसव्वुर हुआ बात की बात, अब तो मुश्किल है कि इस घर की हकीकत को छुपाएं कैसे। साढ़े तीन सौ करोड़ से लेकर छत्तीस लाख तक दिख रहा है। धन्यवाद।
सर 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 अभी आपने कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे पर प्रेस कॉन्फ्रेंस की। जब वो रैली करते हैं, कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, उनकी रैली में राहुल गांधी राहुल गांधी के नारे लगते हैं, तो ऐसा लगता है कि राहुल गांधी को ही कांग्रेस पार्टी के जो कार्यकर्ता भी राष्ट्रीय अध्यक्ष मानते हैं। और दूसरा सवाल की जो प्राण प्रतिष्ठा हुई थी उसमें कुछ मुस्लिम स्कॉलर गए थे, अब उनके खिलाफ फतवा जारी कर दिया मुस्लिम।
मुझे लगता है कि उस फतवे के संदर्भ में जो तथाकथित सेकुलर लोग हैं, जो अपने को सेकुलरिज्म का सूरमा और स्वघोषित अलम्बरदार कहते हैं, उनसे हमें प्रतिक्रिया की अपेक्षा है। और खड़गे जी ने जो बात कही तो देखिए बिल्कुल बिल्कुल साफ है, खड़गे जी आज राष्ट्रीय अध्यक्ष भी हैं और राज्यसभा में नेता प्रतिपक्ष भी हैं, कांग्रेस के सबसे वरिष्ठ नेता हैं। आयु की दृष्टि से अगर संजय सॉरी राजीव गांधी जी जीवित होते तो उनसे अधिक आयु के हैं, मगर क्या करें, रैली राहुल गांधी के लिए करना पड़ती, जो न राष्ट्रीय अध्यक्ष न उपाध्यक्ष न महासचिव है न नेता प्रतिपक्ष हैं। पिछले के पिछले लोकसभा सत्र में याद करिए, राहुल गांधी जी बयान।